आपके अपने YouTube channel NAS education network में आपका स्वागत है। आज हम कक्षा 10 के अध्याय 4 का 4.1 प्रश्नावली का प्रश्न नंबर 2 का पॉइंट नंबर 1 हल करेंगे। प्रश्न नंबर 2 हमें दिया है, निम्नलिखित स्थितियों को द्विघात समीकरणों के रूप में निरूपित कीजिए। हमें क्या करना है कि पॉइंट नंबर 1 में भी वही काम करना और जितने भी आगे पॉइंट हैं उनमें भी यही काम करना। हमें क्या करना है कि द्विघात समीकरणों को निरूपित करना है और फिर उनको हल भी कर कर दिखाना है। इसमें लिखा नहीं है फिर भी कर कर दिखाना है। तो एक आयताकार भूखंड का क्षेत्रफल 528 वर्ग मीटर है। क्षेत्रफल की लंबाई मीटरों में दी गई है, तो चौड़ाई के दुगने से एक अधिक है। हमें भूखंड की लंबाई और चौड़ाई ज्ञात करनी है। तो सर्वप्रथम हम क्या करेंगे, लिखेंगे आंसर एक माना एक आयताकार भूखंड की चौड़ाई बराबर x metre. एक आयताकार भूखंड की चौड़ाई हो गई हमारी x metre हमने मान ली। तो अब लंबाई क्या कहा है प्रश्न में, क्षेत्रफल की जो लंबाई है वो चौड़ाई के दुगने से, चौड़ाई का दुगना करेंगे, दुगने से एक अधिक है तो एक इसमें जोड़ देंगे, ये हमारी चौड़ाई हो गई। लिखेंगे दिया है आयतकार भूखंड का क्षेत्रफल 528 वर्ग मीटर। लिखेंगे आयताकार भूखंड का क्षेत्रफल बराबर 528 वर्ग मीटर। इसके बाद हम आयताकार भूखंड का क्षेत्रफल, हमारा फॉर्मूला होता है लंबाई गुणा चौड़ाई, लंबाई गुणा चौड़ाई।
बराबर 528। लंबाई हमारी है 2x plus 1 गुणा चौड़ाई हमारी x बराबर 528। इस x के अंदर गुणा कर लेंगे तो ये हो जाएगा 2x square plus x इकन x बराबर 528, या 2x square plus x, ये 528 उठा के इधर ले आएंगे तो माइनस का हो जाएगा, माइनस का 528 बराबर 0। गुणा करके 528 की 2 में गुणा करेंगे तो यह गुणा करके हमें लाना है, ये हमें प्राप्त हुई द्विघात समीकरण 2x square plus x minus 528 बराबर 0। गुणा करनी है 528 की 2 में, तो 528 की जब 2 में गुणा करेंगे 1056 आएगा, वो घटा के हमें 1 लाना है क्योंकि x का गुणांक यहाँ पर क्या है, 1 है। तो देखिए अगर हम 528 की 2 में गुणा करते हैं 1056 होता है। अगर 528 की आप 2 में गुणा करेंगे 1056 और 33 में से 32 घटाएंगे आप तो कितना बचेगा, 1 बचेगा, और 33 की 32 की गुणा करेंगे तो 1056। तो यही हमें करना है कि ऐसी दो संख्याएं जो गुणा करें आपस में तो 1056 आ जाए और बड़ी में से छोटी संख्या को घटाएं तो 1 बचे। तो ऐसी संख्या हमें मिली है 33 माइनस 32। तो लिखेंगे x square 2x square plus x 33 minus 32 x minus 528 बराबर 0, या 2x square plus इस x की 33 में गुणा होगी पहले तो ये हो जाएगा 33x plus minus minus इस x की 32 में गुणा होगी तो 32x minus 528 बराबर 0। यहाँ दो दो के जोड़े बन गए हैं, यहाँ से हमारा x common हो जाएगा तो ये बचेगा 2x plus 33, यहाँ से माइनस का 16 कॉमन हो जाएगा तो ये हो जाएगा माइनस से माइनस में गुणा करेंगे तो प्लस हो जाएगा और 16 दूनी 32 2x आ गया, माइनस माइनस प्लस, और 16 से 528 को काटेंगे तो ये 33 बार कटेगा, 16 तिया 48, बचा कितना 52 में से 48 घटाएंगे तो 4 बचा, फिर 16 तिया 48, 3 बार, तो 2x plus 33 आ गया बराबर 0। ये दोनों एक जैसे हो गए, तो इनमें से एक लेना है 2x plus 33 और इसको और 16 माइनस 16 को एक जगह करके लिखना, तो x minus 16 बराबर 0। इनको 0 के बराबर रखना है। 2x plus 33 बराबर 0 के रखेंगे तो 2x बराबर ये हो जाएगा माइनस का 33 या x बराबर माइनस का 33 बटा 2। ये x बराबर माइनस का 33 बटा 2 जो है इसको छोड़ देंगे क्योंकि ये निगेटिव है, लंबाई या चौड़ाई जो है माइनस में ये निगेटिव में नहीं होती, तो लिख देंगे लंबाई और चौड़ाई माइनस में नहीं होती, तो लिखेंगे छोड़ने पर, या इसको करेंगे 0 के बराबर रखेंगे, x minus 16 बराबर 0 के रखेंगे तो x बराबर प्लस का क्या आ जाएगा 16 आ जाएगा। तो x का मान आया हमारा 16, और x हमने किसे माना था, चौड़ाई को माना था। किसे माना था, चौड़ाई को माना था। तो चौड़ाई तो हमारी आ गई कितनी, 16। यहाँ पर देखिए मैं शुरू से दिखा रहा हूँ आपको, चौड़ाई हमने क्या मानी थी, x मानी थी, तो x का मान हमें मिल गया 16, x बराबर 16 हो गया। तो लिख देंगे, आते हैं भूखंड, ऐसे लिखिए आयतकार भूखंड की चौड़ाई बराबर 16 मीटर तथा लंबाई बराबर, लंबाई हमारी कितनी थी, 2x plus 1 थी। ये देखिए लंबाई 2x plus 1 थी, तो अब यहाँ पर हम 2x plus 1 रखेंगे पहले, तो 2x plus 1 तो बराबर यहाँ 2x plus 1 रखी हमने, तो 2x plus 1 2 गुणा x के स्थान पर रखेंगे 16 प्लस 1, 16 दूनी 32 प्लस 1, तो ये कितनी आ गई, 33 आ गई, 33 मीटर। तो लंबाई हमें कितनी मिली, 33 मीटर। तो इस तरह से आप इस प्रश्न को हल कर सकते हैं। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। इसी तरह की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे हमारी वीडियो के जितने भी नोटिफिकेशन हैं वह आपको समय से मिल सकें। फिर मिलेंगे अपनी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। जय हिंद।